हेलो प्रेंट्स वेलकम बेक टू टेकनिकल ब्रगू तो दोस्तो आज मैं आप लोग को बताऊंगा रेल्मी के 35G स्मार्टपोन के बारे में जो कि इसमें आप लोग को मिल जागा 64 मेगा पिक्सल का क्वार्ड कैमरा सेट अप, ड्वेल पंच ओल सेलफी कैमराज यानि की 6 कैमराज और क्वालकॉम श्नेप ड्रेगन 765G का प्रोसेसर विद 5G के सपोर्ट के साथ, तो चली दोस्तो बात कर लेते हैं, रेल्मी के 35G स्मार्टपोन के बारे में, कि इसमें आपको क्या कुछ देखने को मिल सकता है, और क्या होगी इसकी प्राइस, और कब तक ये लॉंच होगा, तो चली दोस्तो वीडियो श्टार्ट करते हैं, तो श्टार्ट करते हैं इसकी डियान से, तो इसमें आपको ग्लास बैक देखने को मिलेगा, जो कि ग्लास ग्रेडियन प्रिंसिंग के साथ आएगा, और उसी के साथ आपको क्वार्ड कैमरा सैट अप विद LED प्लेस भी मिल रेजुलेशन के साथ आएगा, और इसमें आपको 120 अर्ट का रेप्लेस रेट वाला डिस्प्लेइ पैनल देखने को मिलेगा, और इसमें आपको साडमांटेड फिंगर्पिंट सेंसर मिलेगा, जो कि इससे बहले 129X में देखने को मिला था, और इसमें आपको SELP के लिए अंडर डिस्प्ले डॉयल पंचोल सेल्फी कैमराज देखने को मिल जाएंगे अब बात करते हैं इसके पर्पॉर्मेंस के बारे में तो इसमें आपको Qualcomm की तरफ से Snapdragon 765G का चिपसेट देखने को मिलेगा जो कि 5G चिपसेट होगा और इसमें आपको N.10 का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा जो कि बेश्ड होगा MIUI 11 पर और दोस्तों ये दो रेमविरेंट के साथ लॉंच होगा 60G प्लस 64GB एंड 8G प्लस 250 60GB एंड वहीं पर बात करते हैं इसके कैमराज के बारे में तो इसमें आपको बैक साड में Quad Camera Setup देखने को मिलेगा जिसका Primary Sensor 64 Megapixel का होगा जिसमें Sony का IMX686 का Sensor यूज किया गया है और इसी के साथ आपको 5 Megapixel का Teleportu Lens 8 Megapixel का Ultra Wide Angle Lens एंड 2 Megapixel का Depth Sensing Sensor देखने को मिल जाएंगे एंड प्रन साड में आपको Selfie के लिए अंडर डिस्प्ले ड्वल पंच ओल Selfie केमराज देखने को मिलेंगे जिसमें 20 प्लस 2 Megapixel 2 Camera Lens का यूज किया गया है एंड बात करते हैं इसकी बैंटरी के बारे में तो इसमें आपको 4500 MHz की बैंटरी मिल जाएगी विद फार्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलेगा जो की 30 Watt के सुपर फार्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है और इसमें आपको Type-C Port, 3.5 mm, Headphone, Jack and Face Unlock जैसे फीचर भी मिल जाएंगे तो चली दोस्तो अब बात कर लिते हैं इसकी प्राज और लॉंच रेट के बारे में तो दोस्तो ये एपरोक्स 20,000 रुपीज बेस ब्रेंट की प्राज के साथ लॉंच होगा और दोस्तो बात करते हैं इसकी लॉंच रेट की तो दोस्तो इसकी launch rate अभी तक confirm नहीं हुए लेकिन दोस्तो ये launch हो सकता है December के मन्त में तो दोस्तो ये थी Redmi K35G की कुछ specs I hope दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल पर अभी तक नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लिजेगा